तो दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल civil site visit में। तो आज का वीडियो टोटली किस पे है? Offline और Online training पे। कौन सी Best है? आप सबके क्वेश्चन रहते थे हमेशा मेरे को कि सर बताइए Online training करें या Offline training करें, और इसी पे मैं वीडियो लेके आया हूँ। और मेरे कहने के बाद आपको ज़रूर कमेंट करना है कि कौन सी training Best रहती है, तो बच्चों को आइडिया लगेगा कि कौन सी training उनको करनी चाहिए। तो दोनों का डिफरेंस भी मैं आपको बताने वाला हूँ, Offline में क्या फ़ायदे हैं या ऑनलाइन में क्या फ़ायदे हैं, दोनों के डिसएडवांटेज क्या है, वो सब चीज़ें इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो कंप्लीट वीडियो देखो, लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। सबसे पहली चीज़ Offline training की मैं बात करूँ, ठीक है। Offline training जो हमारी है वो रियल टाइम रहती है, टच और फील रहती है, मतलब प्रैक्टिकली आप साइट पे होते हो, आप देख सकते हो, आप पूरा फील कर सकते हो, और प्रैक्टिकली चीज़ जो होती है वो हमेशा याद रखती है, हमेशा याद रखना, हमेशा याद रहेगी आपको। Online training में क्या होता है, नो टच, मतलब कुछ आप टच वगैरह नहीं कर सक रहे हो, लेकिन सीखते उतना ही उसमें भी आप, उसमें भी आपको फील कर सकते हो चीज़ को, लेकिन as compare to online training, offline training, online training में आप थोड़ी टाइम तक चीज़ याद रख सकते हो, लेकिन थोड़े टाइम बाद आप भूल सकते हो उस चीज़ को। और अगर हम बात करें Offline training की, वो फ्रेशर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Offline training ही फ्रेशर्स को करनी चाहिए और उनको एक्सपोजर मिलता है कंस्ट्रक्शन का कि साइट पे जाके आपको क्या करना है। लेकिन जो Online training होती है, कोई भी एक्सपीरियंस civil इंजीनियर है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है Online training एक्सपीरियंस। जब आप अपनी सैलरी बढ़ाना चाहते हो, ग्रोथ करना चाहते हो, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिसको साइट का एक्सपीरियंस है तो वो Online training करो और उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाती है Online training. जो अगर हम बात करें फील्ड training, वो होती है अफोर्डेबल, मतलब उसमें थोड़ा आपका खर्चा बढ़ जाता है फील्ड training में, लेकिन जो Online training होती है वो थोड़ी सस्ती पड़ती है as compare to field training. फिर हम बात करते हैं जो भी कंपनी, कोई कंस्ट्रक्शन कंपनी है, वो फील्ड training को प्रेफरेंस देती है, ज़रूर प्रेफरेंस देती है as compare to online training. मतलब जो इंटरव्यूज़ वगैरह रहते हैं उसमें जो Online training होगी उसको कम प्रेफरेंस दी जाती है। लेकिन अगर आपके पास स्किल है, नॉलेज है, अच्छे से आपने पढ़ा हुआ है, तो प्रेफरेंस की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप आंसर हर क्वेश्चन के दे रहे हो। जो फील्ड training है उसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और जो Online training है उसका एवरेज रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, आप एवरेज सीखोगे। फिर जो अगर बात करें जो एक्सपीरियंस गेन हो जाता है, मतलब अगर आप फील्ड training कर रहे हो आपको फील्ड का नॉलेज हो जाएगा, क्योंकि डिग्री में कुछ हुआ नहीं है, लेकिन फील्ड पे जाके वो चीज़ें सीख सकते हो। और Online training में जो कन्वर्सेशंस होती हैं वो लिमिटेड होती हैं। कोई अगर टीचर अच्छा है, कोई आपका इंस्टीट्यूट अच्छा है, तो आपको वो गाइडेंस देता रहेगा, आपके डाउट क्लियर करता रहेगा, लेकिन उसमें थोड़े चांसेस कम हो जाते हैं। तो इधर से आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको कौन सी training करनी चाहिए, फील्ड training करनी है या Online training करनी है। दोनों के अपने फ़ायदे हैं, दोनों के अपनी डिसएडवांटेज है, तो चूज़ कर सकते हो। ज़रूर कमेंट करना कि कौन सी आपने चूज़ की। तो अभी हम बात करते हैं CMTI इंस्टीट्यूट की, जो दोनों पे वर्क कर रहा है, आपको Online training भी दे रहा है, Offline training भी दे रहा है। और इस समय CMTI के पास 200 प्लस ओपनिंग है साइट इंजीनियर, प्लानिंग और क्यूएस और बिल्डिंग Engineers के लिए। अगर आप कोर्स लेते हो तो आपके चांसेस बनते हैं, मतलब असिस्टेंट आपको प्रोवाइड की जाएगी जॉब के रिलेटेड। कोई गारंटीड जॉब आपके लिए नहीं है कि CMTI के पास कुछ 200 जॉब्स पड़ी हैं, इनके एमओयूज हैं, टाई अप्स हैं कंपनीज के साथ, तो आपको जॉब लगवा सकते हैं। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो आज अगर हम बात करें जो इनके पास स्किल अवेलेबल है, Online training की अगर हम बात करें तो साइट इंजीनियर कोर्स इनके पास है, जो हिंदी, इंग्लिश, तमिल, कन्नड़ा और हर एक लैंग्वेज में आपको मिल जाएगा। जिस ट्रेनर ने ये कोर्स करवाया उनको 40 प्लस का एक्सपीरियंस है। सर्टिफिकेट इस कोर्स में मिलेगा, एक अच्छी कॉस्ट में आपको मिल रहा है। पहले 10 लर्नर को ये कोर्स सिर्फ मिल रहा है 750 में, एक्चुअल प्राइस इसका 3000 है। वैसे ही MSP का एक कोर्स है जो एक्चुअल प्राइस 3000 है, 750 में आपको मिलेगा। 10 लर्नर को हिंदी इंग्लिश में रहेगा। जो एक्सपर्ट आपको करवाएंगे उनको 25 प्लस का एक्सपीरियंस है, इसमें ई सर्टिफिकेट आपको मिलने वाला है और इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। फिर हम बात करें क्वांटिटी साइट इंजीनियर और quantity surveyor course, billing course, इन में से कोई भी लेता हो तो आपको 750 का वो मिलता है, एक्चुअल प्राइस 3000 है। और मिनी कोर्स इसमें रेट एनालिसिस का वो फ्री मिलता है हर एक बायर को। तो 10 कूपन है, इसके लिए भी जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लेना। फिर हम बात करते हैं जो इनकी फील्ड training है। अभी मैं फील्ड training की बात करूं, उन बच्चों को मौका मिलता है घूमने का एमएनसी कंपनीज में। घूमना इन द सेंस फील्ड पे जाके टच फील कर सकते हैं, हर चीज़ को प्रैक्टिकली सीख सकते हैं। और ये सामने आप देख रहे हो final year civil engineering student है, उन्होंने अपनी training Bengaluru जाके एक अच्छे प्रोजेक्ट में की। यहाँ पे आप देख रहे हो जो बच्चों ने internship की, यहाँ Bengaluru गए, वहाँ जाके प्रैक्टिकली उन्होंने अपनी internship कंप्लीट की है। ये बहुत बड़ी बात होती है। और साइट इंजीनियर के जो लिए स्किल्स जो चाहिए होते हैं, जैसे मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, तो ये स्किल जरूर पड़ती है साइट पे जाके। ये सामने आप देख रहे हो डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर के बारे में उसको पता होना चाहिए, ड्राइंग, रीडिंग और इंजीनियरिंग इनपुट्स, एग्जीक्यूशन प्लान के बारे में, सीक्वेंस क्या होता है कंस्ट्रक्शन का, डिटेल कंस्ट्रक्शन स्केड्यूल के बारे में, रिक्वायर जो भी वर्किंग आउट रिसोर्सेज और रिक्वायरमेंट होती है, साइट लॉजिस्टिक के प्लान के बारे में, स्ट्रक्चर के बारे में, फिनिशिंग का, एमईपी का, पीईपी का, ये एक साइट इंजीनियर को ज़रूर आना चाहिए। वैसे क्वांटिटी सर्वेयर या बिल्डिंग इंजीनियर को क्या क्या आना चाहिए, ड्राइंग रीडिंग तो मस्ट आनी चाहिए, ऑटो कैड से कैसे मेजरमेंट लेते हैं और method of measurement IS code के हेल्प से, बीवीएस, कोफिशिएंट, बिल ऑफ क्वांटिटीज के बारे में स्पेसिफिकेशन, रेट एनालिसिस और कॉस्ट एस्टिमेट और बीओक्यू के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। और इंडस्ट्री एक्सपेक्टेशंस क्या आपसे रखती है, देखो स्किल्स तो आपके पास होनी होनी चाहिए, आपका जो आ, सीखने की क्षमता वो भी वो देखती है, सेल्फ इनिशिएटिव कितनी हो, गुड कम्युनिकेशन स्किल, इंटरेस्ट कितना है और टीममेट्स के साथ कैसे आप अडेप्टेबिलिटी आपकी है, पोटेंशियल स्किल, एम्बिशियस, ये सब चीज़ें भी वो देखते ही देखते हैं। तो जो मैं बात कर रहा था फील्ड training की, Offline training की, हाइब्रिड मोड में ऑन है वो सर्टिफिकेट कोर्स रहेगा, एडवांस कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट ये है, और इसमें आप ऑनलाइन भी कर सकते हो, फील्ड पे जाके भी कर सकते हो, रिकॉर्डेड भी मिल जाएगा। पंद्रह जनवरी से ये स्टार्ट होने वाला है, बारह हफ्तों का रहेगा, डेली चार घंटे आपको पढ़ाया जाएगा और आपकी चॉइस है, आपको ऑनलाइन या Offline सीखना है। इसमें 2000 प्लस प्लेसमेंट CMTI की हो चुकी हैं। वैसे इनका एक और कोर्स है जो है IDMTI की तरफ से certificate course on interior design and management, ये भी पंद्रह जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, डेली चार घंटे इसमें भी पढ़ाया जाएगा और इसमें आपको इंटीरियर के बारे में ज़्यादा सिखाया जाने वाला है। तो इनकी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो, रेफर और अर्न का भी ऑप्शन है, ये सब चीज़ें आप इजीली सीख सकते हो CMTI से। तो मेरे ख्याल में आपको सब आंसर मिल गए होंगे इस समय। तो आपको चूज़ आपको करना है, स्किल आपको चाहिए, तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, चूज़ करिए अच्छे से और आगे बढ़िए। Thank you guys.